हमेशा की तरह आज भी राजा घोड़े पर सवार होकर बड़ी तेजी से जंगल की तरफ शिकार की तलाश में जा रहे थे। इतना तेजी से चले गए कि ना तो उनको ये सुध रही कि वो कहां पहुंच रहे हैं और उनके सैनिक भी बहुत पीछे छूट गए। दोपहर तक ना तो सैनिक मिले और ना ही उनको जो शिकार था वो मिला। भूखे प्यासे एक जगह बैठ गए। कुछ देर इंतजार किया, ढूंढा, कहीं भोजन और पानी मिला नहीं। कुछ लड़के सामने से आ रहे थे। उन तीन लड़कों से पूछा कि क्या मुझे यहां पर भोजन और पानी मिल सकता है? वो घर गए लड़के और भोजन और पानी की व्यवस्था की। भरपेट भोजन करने के बाद राजा बड़ा खुश हुआ। उसने लड़कों से कहा कि मांग लो, मैं एक राजा हूं, तुम जो मांगोगे तुम्हें मिल जाएगा। पहले ने कहा बड़ा अच्छा मौका है, बहुत सारा धन चाहिए। दूसरे ने कहा कि मुझे तो घोड़ा और एक बंगला चाहिए। तीसरे ने कहा कि मालिक मैं पढ़ना चाहता हूं, मुझे कोई ना कोई पढ़ने का और ज्ञान प्राप्त करने का साधन जुटा दीजिए। तीसरे के लिए टीचर की व्यवस्था कर दी और बाकी दोनों की मुराद को पूरा कर दिया गया। और वही लड़का पढ़ लिखकर राजा के यहां पर मंत्री बन गया। एक दिन राजा को यह बात वापस याद आई कि अब देखते हैं इन तीनों को हुआ क्या। उन तीनों लड़कों को बुलाया गया। पहले को पूछा, भाई क्या कर रहे हो आजकल? कि मैं तो कंगाल हो चुका हूं। दूसरे ने कहा कि मेरा बंगला बिक गया और घोड़े की मृत्यु हो चुकी है। तीसरे ने कहा, मालिक मैं तो ज्ञान चाहता था, हर रोज मैं कुछ न कुछ सीख ही रहा हूं और आपके यहां पर मैं नौकरी कर रहा हूं और मैं मंत्री हूं, मुझे कोई तकलीफ नहीं है। प्रिय साथियों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि ज्ञान से बड़ा कोई धन नहीं है जो बांटने पर और ज्यादा बढ़ता है। आपने कौन बनेगा करोड़पति में भी एक स्लोगन सुना, सुना होगा कि पढ़ेगा इंडिया तब ही तो बढ़ेगा इंडिया। तो पढ़ना लिखना और ज्ञान कभी भी छूटता नहीं है और अगर आपके पास सही रूप से ज्ञान है तो आप किसी भी विपत्ति में फंस जाएं, वो ज्ञान आपको बाहर निकाल देगा। इसलिए हमेशा ज्ञान प्राप्त करते चलो। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं Suresh Shrimali. Graho Ka khel कार्यक्रम के आज का राशिफल प्रोग्राम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये राशिफल चंद्र राशि और नाम की राशि पर आधारित है, उसे वैसे ही देखने का प्रयास करें। चंद सेकंड आप लोगों के चाहूंगा आज की कुंडली और आज के पंचांग पर। ये 23 अक्टूबर शुक्रवार का राशिफल देख रहे हैं। आज सुबह छह बजकर छप्पन मिनट तक सप्तमी और बाद में अष्टमी रहेगी। आज पूरे दिन उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहेगा। आज भी ग्रहों से बनने वाले बुध आदित्य योग, अनफा, सुनफा, वैश्य योग का साथ मिलेगा। वहीं अगर आपकी राशि मेष, कर्क, तुला और मकर है तो शश योग, मिथुन, कन्या, धनु और मीन अगर आपकी राशि है तो हंस योग का लाभ मिलेगा।
वहीं आज सुबह सात बजकर एक मिनट तक गजकेसरी योग और बाद में चंद्रमा राशि परिवर्तन करते ही शनि चंद्रमा का विष दोष बन जाएगा और चंद्रमा आज सुबह सात बजकर एक मिनट के बाद मकर राशि में चले जाएंगे। प्रिय साथियों, अगर आप किसी शुभ कार्य के लिए शुभ समय की तलाश में हैं तो वो आज नहीं है। क्यों नहीं है या आप ये देख लीजिए। सुबह साढ़े दस बजे से बारह बजे तक तो वैसे ही राहु काल है और सुबह छह बजकर छप्पन मिनट से शाम को छह बजकर सत्तावन मिनट तक स्वर्ग लोक की बदरा रहेगी, तो बदरा में शुभ और मांगलिक कार्य नहीं करना चाहिए। प्रिय साथियों, अगर आप आज किसी शुभ कार्य के लिए, मांगलिक कार्य के लिए शुभ समय की तलाश में हैं तो वो आज नहीं है। क्यों नहीं है उसे अब देखिए। सुबह साढ़े दस बजे से बारह बजे तक तो राहु काल वैसे भी नहीं करना चाहिए और छह बजकर छप्पन मिनट सुबह से लेकर शाम को छह बजकर सत्तावन मिनट तक यह स्वर्ग लोक की बदरा रहेगी। आज शुक्र सिंह राशि को छोड़ कन्या राशि यानी अपने मित्र बुध के घर में नीच राशि होने जा रहे हैं। इसका भी आज के राशिफल में हम प्रभाव बताएंगे और विशेष उपाय भी बताएंगे। प्रिय साथियों, हम अज्ञात भय और शत्रु बाधा को कैसे दूर करें, इसका एक विशेष उपाय मैं छह राशि के बाद आपको बताऊंगा, तो आप उस उपाय को देखें और उसे अपनाएं। कल मैंने आप लोगों से एक सवाल पूछा था कि शारदीय navratri पूजन का प्रारंभ समुद्र तट पर किसने और क्यों किया था। मैं इसका जवाब कार्यक्रम के अंत में दूंगा। अब आइए राशिफल की शुरुआत करते हैं मेष राशि से। वर्कोहॉलिक बनना, कर्म का नशा होना, अपने काम में परफेक्शन लाने के लिए चंद्रमा आपको बहुत अच्छा आशीर्वाद देने जा रहे हैं। शुक्र आपके सिक्स हाउस में अब विराजित रहेंगे। आज बिजनेस में दिन आपके लिए आय को बढ़ाने का है, डेवलप करने का है, जॉब के लिए नए सिरे से अपनी प्रायोरिटीज तय करने का दिन है। वर्क प्लेस पर अपनी योजनाओं को थोड़ा सा रोकिए, बहुत तेजी से आगे मत बढ़िए, विचार को पुनर्विचार की तरफ लेकर जाइए और उसके बाद आपको आइडिया आएंगे, प्लान्स आएंगे नए नए और उसमें इंप्लीमेंट करके आप मान, प्रतिष्ठा और धन आज अपनाने वाले हैं, प्राप्त करने वाले हैं। अपने परिवार और जो निजी जिंदगी है उन्हें प्रायोरिटीज दीजिए। आपके परिवार वाले कुछ चाहते हैं कि आपके साथ कहीं बाहर जाए, कुछ खरीदारी करें, कुछ रिनोवेशन में आप घरेलू काम में रहें, लेकिन आप अपने प्रोफेशनल काम में अगर बिजी रहेंगे तो अनदेखा करेंगे और उससे आपका डिस्टर्बेंस तय है। आज के इस बुरे दौर में जो महामारी का दौर है, सामाजिक सेवा, पारिवारिक जिंदगी को बेहतर बनाने के काम करने चाहिए। सोशल मीडिया में और हमारे राजस्थान में वैसे भी चुनाव चल रहे हैं, आप उसमें मशगूल रहेंगे। लव लाइफ और रिलेशनशिप में बेहतरी के लिए टाइम को मैनेज करिए। शुक्र के राशि परिवर्तन से आज आप लोगों को जो भी आप कर्म कर रहे हैं उसमें जो परीक्षा है आपकी, वो परीक्षा से आप उत्तीर्ण हो जाएंगे। चाहे अच्छा भोजन बनाना हो, चाहे पढ़ाई करने की परीक्षा हो, चाहे दिन को बेहतर गुजारने की परीक्षा हो, हर परीक्षा में आप सफल होने जा रहे हैं। Lucky colour navy blue, number two शुभ रहेंगे। वृषभ राशि, चंद्रमा आज आपके भाग्य को पॉलिश करने वाले, बेहतर भाग्य का आपको लाभ मिलने वाला है। और शुक्र आपकी राशि में और शुक्र आपके फिफ्थ हाउस में विराजित होंगे। फिफ्थ हाउस लव लाइफ, संतान और शिक्षा का है। आज आपका दिन प्रोफेशनल तौर पर अच्छा रहेगा, इमोशंस के मामले में खराब रहेगा। व्यापार करते हैं तो महत्वपूर्ण डिसीजन लेने के लिए आज एक अच्छा दिन है, हल्की फुल्की जोखिम ली जा सकती है। नौकरी में आपके सकारात्मक स्ट्रोक दृष्टिकोण से आप हर परिस्थिति को तो नहीं, लेकिन ज्यादातर एनवायरनमेंट और परिस्थिति को अपने अनुकूल कर पाने में सफल होंगे। वर्क प्लेस पर आज आपको महत्वपूर्ण काम करने, अपने हक की लड़ाई को लड़ने, अपने हक का पैसा कमाने और साथ में रुके हुए काम को पूरा किसी इंपॉर्टेंट व्यक्ति की मदद से करने का बहुत शानदार मौका है, चूकिएगा मत। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, कैसे परफेक्शन लाया जाए, कैसे याददाश्त को मजबूत किया जाए, आज यह गुर आप सीखने वाले हैं। शुक्र परिवर्तन से आपके लव लाइफ, संतान और ज्ञान में वृद्धि होगी। लव लाइफ और रिलेशनशिप में बात करें तो रोमांच और रोमांस और ट्रैवल और वीकेंड को आने वाले दिनों में एंजॉय करने का पूरा मौका मिलेगा। लकी कलर येलो, नंबर सिक्स शुभ रहेंगे। मिथुन राशि, शादीशुदा है तो ससुराल और नहीं है शादीशुदा तो अपने परिवार से आपको बॉन्डिंग मजबूत करनी चाहिए, उन्हें समय देना चाहिए, क्योंकि कुछ हद तक तकलीफ रिश्तों में आ रही है। शुक्र अब आपके फोर्थ हाउस में विराजित रहेंगे। वर्क प्लेस पर अपने कॉम्पिटिटर्स पर नजर रखना उचित रहेगा, क्योंकि वे आपकी गतिविधियों को रोकने का प्रयास कर रहे हैं। आपको अपने दुश्मनों, आपके जो वेल विशर नहीं है, उनकी तरफ इतना ध्यान मत देना कि दिन भर वहीं ध्यान देते रहें। आप बस अपना और अपनों का सुरक्षा चक्र बना लीजिए, मजा आ जाएगा। व्यापार में बहुत कुछ हासिल तो करना चाहते हैं, लेकिन असल समस्या यह है कि हासिल करें कैसे। इसके लिए प्रॉपर रिसर्च वर्क और मोडस ऑपरेंडी तैयार करनी पड़ेगी। निर्णय लेते समय भावुक बिल्कुल ना हो, वरना नुकसान हो जाएगा। नौकरी में आपको कुछ चुनौती और जिम्मेदारी का सामना करना पड़ेगा और वो आपको मिल रही है क्योंकि आपके पास चुनौती और जिम्मेदारी को वहन करने की काबिलियत जो है, अपने डर जो खुद बना रखा है, चिंता जो आपने खुद ने ले रखी है, उससे आज दिल और दिमाग दोनों डिस्टर्ब रहेंगे। कोशिश करिए कि डे को डिजाइन करें, पैशन और हॉबीज के काम करें और भरोसा करिए उन लोगों पर जो आपके दिल और दिमाग के करीब हैं। जीवन साथी और जीवन संगिनी के व्यवहार में बहुत धीरज, धैर्य और संयम रखना पड़ेगा। एक शब्द पूरे दिन को खराब कर सकता है, इसलिए समझदारी से बोलें। प्रेम संबंध में तनाव और कठोरता पेरेंट्स या इन दूसरे जो पार्टनर हैं उनके पेरेंट्स की वजह से आ सकती है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, स्पष्ट रूप से आज आपको पता लग जाएगा क्या करना है और क्या नहीं करना है। और शुक्र के राशि परिवर्तन से काफी समय से रुकी हुई कोई इच्छा अब परिवर्तित होकर पूर्ण होने जा रही है। लकी कलर ग्रे, नंबर एट शुभ रहेंगे। कर्क राशि, आज बिजनेस माइंडेड बनना होगा।
माइंड योर ओन बिजनेस किसी ने कहा है तो आपने सुना होगा या आपने खुद ने किसी को कहा होगा। तो अपने काम में परफेक्शन रखना है और आपको प्रोफेशनल बनना है। शुक्र अब आपके पराक्रम भाव और थर्ड हाउस जिसे हम कहते हैं वहां विराजित रहेंगे। नौकरी में आपकी जो skill, quality, ability, views, ideas, उस पर पूरा भरोसा रखिए। आपके पास हुनर है जो दिखाएंगे मजा आ जाएगा। बिजनेस में आपके लिए अच्छे परिणाम पाने के लिए थोड़ी एक्स्ट्रा मेहनत करने की जरूरत है with smart work. Work place पर आपकी मेहनत का लोहा आप मनवा ही लेंगे। जल्द ही आपके दिन बदलेंगे, ये सोच आपके भीतर आएगी और पॉजिटिविटी से आज आप काम करेंगे। और परिवार में यदि किसी की बात या व्यवहार से आपको ठेस पहुंची है तो माफ करिए, माफी मांगिए, आगे बढ़िए और कहीं उस दिल पर उस बोझ को लेकर मत घूमिए। अपने जीवन साथी और जीवन संगिनी को अगर आप बहुत समय से समय नहीं दे पा रहे तो आज वो वक्त है, आने वाले वीकेंड में भी आप एंजॉय करने के लिए ट्रैवल कर सकते हो और इसके लिए सकारात्मक ऊर्जा का संचार और कम्युनिकेशन बेहतर आपके भीतर होगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, उन्नति, तरक्की कैसे प्राप्त करें, इसके गुर, टीचर, कोच, मेंटोर किसी से भी मिलेंगे। राह चलते कोई व्यक्ति आपको अच्छी सलाह दे सकता है, बस आंख और कान खुले रखिएगा। शुक्र के परिवर्तन से आपकी जो पर्सनल लाइफ है, दोस्त यार, रिश्तेदार, लव लाइफ, उसमें बॉन्डिंग मजबूत बनेगी और आपका दिल बाग बाग हो जाएगा। शत्रुओं का भय अज्ञात भय के रूप में आपके भीतर विराजमान होगा, उससे छुटकारा पाइए। Lucky colour silver, number five शुभ रहेंगे। सिंह राशि, किसी पुरानी बीमारी से अब आपको छुटकारा मिलने वाला है, वो मानसिक हो या शारीरिक हो। शुक्र अब आपके धन भाव, कुटुंब स्थान, सेकंड हाउस में विराजित रहेंगे, वो आपके लिए बहुत शानदार समय है। वर्क प्लेस पर आपका साहस, करेज, एंथुजियाज्म, जोश, जुनून हाई रहेगा, लेकिन होश मत खोइएगा। इसके चलते आप बिना किसी ज्यादा परेशानी के आज अपने दिन पर नियंत्रण पाते हुए जो पाना चाहते हैं वो पा सकेंगे। बिजनेस में आपके लिए पुरानी बातों को पीछे छोड़कर ग्राहकों से वापस ताल्लुकात बढ़ाने चाहिए और अब तो फेस्टिवल सीजन है तो कोशिश करें कि आपकी बिक्री बढ़ जाए, ग्राहकों के साथ वापस आपकी बॉन्डिंग मजबूत हो जाए, नए ग्राहकों के साथ पुराने ग्राहकों के साथ भी आपके ताल्लुकात अच्छे हो जाए। इस पर विशेष चिंतन मंथन करिएगा। नौकरी में यदि किसी के लिए मन में कोई कड़वाहट है, आप उससे बात करके दूर कर दीजिए, आपकी सेहत बेहतर होगी। इसके लिए एक्स्ट्रा और एडवांस में कर्म किए जा सकते हैं। परिवार में जो व्यर्थ की चिंताएं चल रही है, आपके एक बेहतर सकारात्मक सोच के वो तब्दीली होगी और परिवार का माहौल अच्छा हो सकता है। सबको लेकर चलिए, लीडर बनिए, टीम मैनेजमेंट के साथ काम करिए, मजा आ जाएगा। दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ और रिलेशनशिप में प्यार, इश्क और मोहब्बत देखने को मिलेगी और आज का दिन कुछ खर्च करके परिवार को खुशी देने का है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स के लिए आज जो प्रयास करने का प्लान है आपका, वो सार्थक होगा। सही स्ट्रोक लगेंगे। शुक्र परिवर्तन से आपके व्यक्तित्व में आकर्षण नजर आएगा। फैशन, पैशन और ड्रेसिंग सेंस, बोलने का लहजा, अंदाज आज निराला होगा, जिससे लोग आपकी ओर खींचे चले जा, खींचे चले आएंगे। कला और संगीत, जो एंटरटेनमेंट फील्ड वाले लोग हैं, उन लोगों के लिए आज दिन बहुत शानदार है। लकी कलर ऑरेंज, नंबर तीन शुभ रहेंगे। कन्या राशि, आज आपको शिक्षित बनना है, अपने ज्ञान को और बढ़ाना है और ज्ञान का प्रयोग भी करना है। यही आशीर्वाद आज आपको चंद्रमा दे रहे हैं। आप ही की राशि में आज शुक्र प्रवेश करने जा रहे हैं। जॉब में किसी भी तरह की गैर जरूरी यात्रा फिलहाल टाल दीजिए। कार्य क्षेत्र में कार्य पूर्ण होने के प्रबल आसार हैं, इसके लिए आप स्पेशल एफर्ट करने जा रहे हैं। व्यवसाय में लाभ हो, स्वास्थ्य अच्छा रहे, इसके लिए स्पेशल आपको काम करने होंगे। परिवार में प्यार के लिए सबसे पहले वक्त देना शुरू करिए, फिर आनंद मिलना शुरू हो जाएगा। दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ और रिलेशनशिप में आज घूमना फिरना, गॉसिपिंग, कुछ शॉपिंग करने का मन करेगा। संवेदनशील और पुरानी बातों पर चर्चा बिल्कुल नहीं करें। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और जो हमारे प्लेयर्स हैं, उनकी शानदार परफॉर्मेंस रहेगी क्योंकि एनर्जी लेवल हाई रहेगा। शुक्र के परिवर्तन से आपका ड्रेसिंग सेंस, आपका ऑरा, आपकी पैशन और हॉबी आगे बढ़ेगी और खर्चों में सुख सुविधाएं, अच्छा मोबाइल और अच्छे वस्त्र और आभूषण का लाभ अब आपको मिलने जा रहा है। Lucky colour <clears throat> lucky colour purple, number four शुभ रहेंगे। प्रिय साथियों, आइए छह राशि के बाद अब विशेष उपाय की बात करते हैं जो अननोन फियर, अज्ञात भय और दुश्मनी कम करने का उपाय है। आज आप अपने रूटीन काम से सुबह जब भी फ्री हो जाएं तो गुलाबी रंग के या तो वस्त्र पहने या गमछा लगा दीजिए। काल रात्रि मां के सम्मुख उनका ध्यान करते हुए घी का दीपक प्रज्वलित करें। माता को लाल चुनरी चढ़ाएं। मां का पूजन और स्तुति दुर्गा सप्तशती के पाठ को करते हुए पूर्ण करें। फिर लाल या गुलाबी रंग के पुष्पों की माला अर्पित करें। केला, गुड़ और बंगाली मिठाई अगर मिल जाए तो नैवेद्य के रूप में आप उन्हें अर्पित करें। अब एक पीले रंग की ध्वजा मां के चरणों में रखकर साष्टांग दंडवत प्रणाम करने के बाद स्फटिक की माला से क्लीम एंग श्रीम कालिकाय नमः मंत्र की एक माला जाप करना आपको बहुत एनर्जेटिक बना देगा। और शाम के समय ध्वजा को अपने घर की छत में साउथ और वेस्ट के कॉर्नर में लगा दीजिए। बात करते हैं तुला राशि की। आज आपको सुख सुविधाओं का पूरा आनंद लेना है। नई सुख सुविधाएं प्राप्त करने के लिए खर्च और कर्ज नहीं बढ़ाना है। आज शुक्र आपके ट्वेल्थ हाउस में प्रवेश करने जा रहे हैं राशि से। वर्क प्लेस में बेकार की गतिविधियां, टाइम को मैनेज ना कर पाना, गॉसिपिंग, लेट लतीफी, आलस्य से आप डिस्टर्ब करने वाले हैं।
डेडिकेशन काम में और पंक्चुअलिटी और डिसिप्लिन अगर दिखाए तो इन सब चीजों से बच सकते हैं। नौकरी में आज आपको किसी भी पेपर पर हस्ताक्षर करना, कोई भी खुद डिसीजन लेना, आपके बॉस कहे तो दो बार सोचें उसके बाद डिसीजन लें, वरना आप किसी झंझट में फंसने जा रहे हैं। फाइनेंशियल डिसीजन बहुत सोच समझ के लीजिए, खर्च और कर्ज को आज न करें तो बढ़िया है। जो सोशल नेटवर्क है वो मजबूत रहेगा, आपका ऑरा मजबूत रहेगा, लोग आपके प्रति अट्रैक्ट होंगे। लेकिन शुरुआत में जो मैंने कहा था डेडिकेशन और डिसिप्लिन, उसको मत भूलिएगा। परिवार में अतीत में की गई हुई गलती, किसी का साथ रिश्तों में आई हुई तल्खी आज आपको परेशान कर सकती है। किसी के मुंह से आपके बारे में बुरी बातें आपको सुनने को मिलेगी तो आपको बड़ी बेचैनी रहेगी। तो मैं ये सलाह देना चाहूंगा कि हाथी की तरह मस्त चाल चलते रहिए, जिसको जो काम करना हो करते रहने दीजिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज चीजों को समझने में बहुत अधिक मेहनत करनी पड़ेगी और इसके लिए बिना गैजेट्स के और रिसर्च वर्क करते हुए शांत चित्त मन से अगर काम करोगे तभी समझ पाओगे। छोटे बच्चे और बड़े बुजुर्गों की तबीयत खराब होने से आज आपका डिस्टर्ब दिन हो सकता है। इसके लिए जीवन साथी और जीवन संगिनी दोनों मिलकर परिवार के सदस्यों का ख्याल रखें। शुक्र के परिवर्तन से आज धन लाभ, व्यापार और नौकरी में तरक्की के नए अवसर आपको किसी और की वजह से मिलेंगे। इनोवेटिव आइडियाज शुक्र आपको देने वाले हैं। लकी कलर व्हाइट, नंबर वन शुभ रहेंगे। वृश्चिक राशि, साहस, करेज, एंथुसियाज्म में डेवलपमेंट होगा और आज से शुक्र आपके प्रॉफिट हाउस में विराजमान होंगे। वर्क प्लेस पर आपके लिए सहयोग और समर्थन का दिन है, चाहे वो देना हो या लेना हो। आपको अपने आसपास के लोगों या टीम के सदस्यों से काफी उम्मीद नहीं लगानी चाहिए, बल्कि आज अपने काम को खुद करने की कोशिश करें। बिजनेस में अपनी बातों, विचारों और राज पर अडिग न रहें, बल्कि फ्लेक्सिबल रहोगे और स्वभाव में नरमी दिखाओगे तो आज नुकसान के बजाय लाभ मिलने लग जाएगा। और हां, खुद को थोड़ा सा पुराने ग्राहक और आफ्टर सेल्स सर्विस की तरफ लगाइए, बहुत दिन शानदार रहेगा। नौकरी में आपके आइडियाज बॉस को बहुत रास आएंगे। टीम मैनेजमेंट और ग्रुप डिस्कशन आपको बहुत लाभ देगा। इमोशंस में कोई फैसला ना लें, बल्कि थोड़ा प्रैक्टिकल बनने की कोशिश करें। रिश्तों में भी आज आपको दूसरों के नजरिए पर ध्यान देना चाहिए। ऐसा ना हो कि हम क्या चाहते हैं वही हमेशा जो है उसमें अडिग रहें कि हम जो चाहते हैं वही काम होना चाहिए, ऐसा नहीं है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, शानदार व्यस्त प्रोग्राम रहेगा आज आपका। प्रेम संबंध प्रगाढ़ होंगे। लव लाइफ और रिलेशनशिप में खुशबू आ रही है। बहुत अच्छे गीत आप गुनगुनाने वाले हैं। एंटरटेनमेंट भरा दिन रहेगा और शुक्र के परिवर्तन से प्यार, इश्क और मोहब्बत बढ़ने लगेगी। पुराना प्यार भी वापस अब लौट सकता है। लकी कलर ब्राउन, नंबर तीन शुभ रहेंगे। धनु राशि, आज पैसे से पैसा कमाना, पैसे को रोक के रखना, खर्च और कर्ज को कम करने का दिन है और यही चंद्रमा आपके साथ करवाने वाले हैं।
शुक्र अब आपके कर्म और पिता के घर में विराजित होंगे। नौकरी में अपने सहकर्मियों को उनके विचार प्रकट करने से नहीं रोकें। बिजनेस में जो भी आप पाना चाहते हैं उसके लिए आप कर क्या रहे हैं इस पर गौर करिए। अवश्य आपको आपकी योग्यता से लाभ मिलने वाला है। अपने स्किल, अपनी क्वालिटीज को और बेहतर करिए। केवल प्रयास करने से अब काम नहीं चलेगा, बल्कि स्मार्ट वर्क करने से काम चलेगा। वर्क प्लेस पर आर्थिक लाभ की स्थितियां आप जनरेट करेंगे और किसी के लिए खुशी की खबर आप जनरेट करेंगे। आज साझेदारी से लाभ मिलेगा और नए प्रस्ताव भी इसमें मिल सकते हैं। परिवार में अपने काम और रिश्तों के प्रति समर्पण दिखाना बहुत शुभ रहेगा और भविष्य में क्या होगा उसके लिए आज रूपरेखा बनाई जा सकती है। दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ और रिलेशनशिप में विश्वास की कमी न होने दे और शक की कोई गुंजाइश नहीं रखें। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, कोई डिसीजन लेने से पहले बड़ों की और अनुभवी लोगों की सलाह बहुत काम आएगी। लव लाइफ में आज समय दीजिए, फिर देखिए चमत्कार। शुक्र के परिवर्तन से आपकी कोशिश कामयाबी की तरफ आपको लेकर जाएगी। लकी कलर पिंक, नंबर सेवन शुभ रहेंगे। मकर राशि, मन चंगा तो कटौती में गंगा। आज शांत रहकर अपने काम पर फोकस करिए, मजा आ जाएगा। शुक्र फिफ्थ और टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर नाइन्थ हाउस जो कि भाग्य स्थान है वहां पर विराजित होंगे। वर्क प्लेस पर दिन आपके अनुसार चलेगा। डे को आप डिजाइन करेंगे वैसा डे चलेगा। नौकरी में आपको कुछ मामलों में अधिकारियों से रियायत मिल जाएगी। आज जो आपने काम किसी को बांटे थे वो खुद काम ले लीजिए, काम में परफेक्शन मिलेगा। व्यापार में किसी योजना के आगे बढ़ जाने, किसी पुराने व्यक्ति से जो पैसा हमें नहीं मिल रहा था वो मिल जाने से दबाव कम होगा। नए काम की शुरुआत करने के लिए आज रिसर्च करने का दिन है, प्लान करने का दिन है। परिवार में आपकी सलाह बहुत लोगों के काम आ जाएगी, इसीलिए अपनी बात कहने से झिझक बिल्कुल नहीं रखें। जीवन साथी, लव लाइफ और रिलेशनशिप में घर के किसी काम में खुले दिल से मदद करेंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स के लिए एक शानदार यादगार दिन बनेगा। बहुत कुछ सीखने का और सीखी हुई चीजों से लाभ मिलेगा। मौन रहकर जो जवाब दोगे वो बोलकर नहीं दिया जा सकेगा। शुक्र के परिवर्तन से घर में स्पिरिचुअलिटी, कुछ खर्च, दान, पूजा पाठ, इस प्रकार के कर्म होने जा रहे हैं। लकी कलर गोल्डन, नंबर टू शुभ रहेंगे। कुंभ राशि, आज खर्चा और कर्जा, इस दो पर आपको फोकस करना है क्योंकि ये बढ़ सकते हैं। और चंद्रमा कुछ अनर्गल चीजों में आपको इन्वॉल्व करेंगे। डे को डिजाइन और मैनेज करिए। शुक्र अब आपके एट्थ हाउस जो कि कॉमन सेंस का घर है वहां विराजित रहेंगे। बिजनेस में कुछ खास कमाल करने का आज दिन नहीं है, बल्कि आज पुरानी चीजों को मैनेज करके आगे बढ़ने का दिन है। काम को बांट के खुद फ्री रहकर इनोवेटिव आइडियाज को अपनाने का दिन है। जॉब में अपने द्वारा पूर्व में किए गए किसी गलत काम, किसी गलत हस्ताक्षर, किसी को हमने ठेस पहुंचाई थी दिल से, उसका खामियाजा आज आपको भुगतना पड़ सकता है। इसे मैनेज करिए, गुस्से पर काबू करिए। और हो सकता है कि आपने किसी का दिल दुखाया तो उससे माफी मांगने में कोई बुराई नहीं। झगड़े फसाद को निपटाइए। छोटी बहन या बड़े भाई से आज आपको रिश्तों में तकलीफ आ सकती है। आप बहुत कमजोर और अस्वस्थ नहीं है, लेकिन ऐसा फील करेंगे। इसके लिए स्पिरिचुअलिटी 10-15 मिनट का पावर नैप लीजिए, मजा आ जाएगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स को कुछ परेशानियां जो आपको लग भी रही थी उसका सामना करना पड़ेगा। लव लाइफ में कोई बवाल मच सकता है और शुक्र के परिवर्तन से जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें हल्की फुल्की दिक्कतों का जो सामना करना पड़ रहा था वो आपके रिसर्च वर्क और किसी की मदद से कम हो सकता है। मानसिक परेशानियां आपको किसी और की वजह से मिलने वाली है, तो ऐसे नकारात्मक सोच वाले लोगों से दूर रहें। लकी कलर क्रीम नंबर वन शुभ रहेंगे। मीन राशि, छोटा हो या बड़ा हो, भाई हो या बहन हो, खबर जनरेट करेंगे जो खुशी की होगी। और शुक्र अब आपके सेवंथ हाउस में विराजित रहेंगे। बिजनेस में, मार्केटिंग में नई चीज, रीशफल करना, अपने एम्प्लॉयज को चेंज करना और साथ में उनके काम में परिवर्तन करना बहुत शुभ रहेगा और इसी में आज बिजी रहेंगे। वर्क प्लेस पर नए संपर्क बनेंगे और हो सकता है कॉन्ट्रैक्ट की वजह से कोई कॉन्ट्रैक्ट मिल जाए। नौकरी और पेशेवर जीवन में आपका उत्साह शानदार रहेगा। बात करने का लहजा, तहजीब और तमीज शानदार रहेगी और इसी से आश्चर्यजनक परिणाम आपको मिल सकते हैं। पारिवारिक जिंदगी में जो आप वक्त देंगे तभी वो सुखद रहेगा। जो लोग प्यार, इश्क और मोहब्बत से जुड़े हुए हैं वो अब उसे रिश्ते का एक नाम दे सकते हैं। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स कुछ सीखना चाहते हैं, कुछ और इनोवेटिव आइडियाज को अपनाना चाहते हैं, तो आज स्वतंत्र हैं। स्वास्थ्य शानदार है, हल्की सी मसल पेन के अलावा कुछ नहीं है, इसलिए एक्स्ट्रा और एडवांस में काम किए जा सकते हैं। शुक्र के परिवर्तन से आप आज प्रोफेशनली काम कर पाएंगे। कठिन काम को भी आसान प्रोफेशनल तरीके से कर पाएंगे, स्मार्ट वर्क की वजह से कर पाएंगे। लकी कलर ग्रीन नंबर फाइव शुभ रहेंगे। प्रिय साथियों, कल मैंने आप लोगों से एक सवाल पूछा था कि शारदीय नवरात्र का पूजन समुद्र तट पर किसने और क्यों किया था। अब इसका जवाब सुनिए। शारदीय नवरात्र आश्विन मास में शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से प्रारंभ होते हैं। इस दौरान देश भर और विदेशों में मां भगवती के नौ रूपों की विधि विधान से पूजा की जाती है। शारदीय नवरात्र के बारे में यह भी कहा जाता है कि सर्वप्रथम मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री रामचंद्र जी ने इस पूजा का प्रारंभ समुद्र तट पर किया था और उसके बाद दसवें दिन लंका विजय के लिए प्रस्थान किया और विजय प्राप्त की। मान्यता है कि तभी से असत्य पर सत्य की जीत तथा अधर्म पर धर्म की विजय के जीत के प्रतीक के रूप में दशहरा पर्व मनाया जाने लगा। शारदीय नवरात्र में दिन छोटे होने लगते हैं और रात बड़ी। कहा यह भी जाता है कि ऋतुओं के परिवर्तन काल का असर मानव जीवन पर नहीं पड़े, इसीलिए साधना के बहाने ऋषि मुनियों ने इन नौ दिनों में उपवास का विधान किया था।
देश के हर भाग में नवरात्रा की धूम अलग अलग तरह से देखने को मिलती है। जहां उत्तर भारत में मंदिरों में मां भगवती का पूरे श्रृंगार के साथ पूजा किया जाता है, वहीं गुजरात और महाराष्ट्र में गरबा और आयोजन किया जाता है। तो बंगाल में मनाया जाने वाला दुर्गोत्सव अलग ही छटा बिखेरता है। इसलिए आप आज का जो प्रश्न था कि क्यों किया था और कहां किया था, तो वो था रामेश्वरम, और फिर रामचंद्र जी ने किया था। और आपको यह भी पता होगा कि जो मूर्ति की स्थापना की थी, मिट्टी की मूर्ति बनाई थी माता सीता की, ताकि पत्नी के साथ पूजन किया जा सके। प्रिय साथियों, अब आपको यह पता लगाना है कि नवरात्रा में नौ रंगों का क्या महत्व है। मैं इसका जवाब कल कार्यक्रम के अंत में दूंगा। प्रिय साथियों, आज का दिन आपका शानदार गुजरे और आपके हर मनोकामना पूर्ण हो, इसके लिए मैं ईश्वर से प्रार्थना करते हुए अब अपनी वाणी को यहीं विराम देना चाहता हूं। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।
Diwali Pujan box, everything you need during Diwali shoot. Diwali पूजन में काफ़ी सारी पूजन सामग्री की रिक्वायरमेंट रहती है। ऐसे में हमारे माइंड से एक ना एक चीज़ स्लिप हो ही जाती है। हर साल हम काफ़ी तैयारी करके लिस्ट बनाकर मार्केट जाकर शॉपिंग करते हैं और सामग्री इकट्ठी कर कर लेकर आते हैं, पर एक ना एक चीज़ चूक जाने से मार्केट में चक्कर लगाने पड़ते हैं। आपके इसी प्रॉब्लम की सल्यूशन लेकर आए हैं हम दिवाली पूजा बॉक्स। इस पूजन बॉक्स में आपको वो सभी चीज़ें मिलेगी जो आपको दिवाली पूजा के लिए रिक्वायर रहेगी। इस अद्भुत पैकेट में आप पाएंगे लक्ष्मी चरण पादुका, मंत्र सिद्ध कुबेर कश्यप, लक्ष्मी प्रिय कौड़ियाँ, केसर चंदन, लाल चुनरी, कमल गट्टा, लौंग, इलायची, अगरबत्ती, कुमकुम, मौली, अक्षत, यज्ञोपवीत यानी जनोई, लग्न मंडप, सुपारी, हल्दी की गांठ, अबीर गुलाल, दीपक, ज्योति। सभी चीजें आपको मिलेगी सिर्फ 750 रुपए में। जी हाँ, आपने सही सुना, ओनली इन 750 रुपीस। आपको मिलेगा वो सब कुछ जिससे आपकी होगी दिवाली पूजा स्पेशल। ये आप अपने रिलेटिव्स, फ्रेंड्स और मिलने वालों को गिफ्ट के तौर पर भी दे सकते हैं। And that will not be very expensive, so order now. इस पैकेज को प्राप्त करने के लिए संपर्क करें। आप अपना ऑर्डर हमें 0291279900 पर कॉल करें या फिर 98290-26625 पर व्हाट्सएप करें या फिर 9358864159 नंबर पर गूगल पे, पेटीएम या फिर हमारी वेबसाइट www.grahokakhel.com पर दे सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291279900 2432625।